नमस्ते दोस्तों, मैं शिवानी, मेरा किचिन में आग सब का सागत है, आज मैं बनाने जा रही हूँ नारियल का संदेश, तो चलिए नारियल का संदेश बनाने के लिए क्या क्या चाहिए देखते हैं, नारियल, शक्कर, मैंने पिसके रखा है शक्कर, और यह दूद है, मैंने थोड़ा दूद गारा किया, उसके आंदर मैंने यह दूद मिक्स किया है, और चाहिए एलाइची, जो कुट के रखा हुआ है, अभी हमको नारियल पिसना है, घीस के रखा हुआ नारियल है, मिक्सर में देखे अभी पीष्णा है तो चलिए हम पीष्टे हैं अर्म हो गया है मैं यहाँ पे एक चम्मस घीर दे रही हूँ और यह जो नारियल है बिना पानी का पीष्णा है मैं नारियल दे देती हूँ अभी इसके अंदर मैं शक्कर डालेंगे शक्कर पूरा नहीं डालेंगे जो जैसा मीठा खाता है वैसा शक्कर डालना है और नारियल का संदिश के अंदर थोड़ा सा शक्कर ज्यादा ही चाहिए दीमी आज पे पकाना है गयास दीमी रखना है फास्ट नहीं रखना है अभी हाम इसके अंदर यह जो दूद मैंने गारा करके रखा है देखिए वो पूरा डाल देंगे अभी यह मुझे 20-25 मिनिट लगेंगे दीरे दीरे पकाना है इसको देखिए 10 मिनिट बाद ऐसा हुआ है और चलाते ही रहना है ना तो नीचे लग जाने का डर है और नन स्टिक में करेंगे तो अच्छा है अभी हम एलाइची देंगे एलाइची देने के बाद और 10 मिनिट लगेंगे एलाइची का पाउडर दे देते हैं और 10 मिनिट ऐसा चलाते रहना है दस मिनिट बाद हम इसमें डालेंगे देखिए मैंने इसमें घी ब्राश कर लिया है अभी ये 15 मिनिट और 15 मिनिट बाद देखिए ये पोजिशन पर आया है अभी इसको हम प्लेट में डालेंगे इसके बाद ठंडा होने के बाद प्लेट से काटके प्लेट से निकलेंगे कोई कोई इसको नारियल का बर्फी भोलते हैं पर हम तो इसको सॉंदिश भोलते हैं तो चलिए बाद इसमें प्लेट में डालते हैं ज्यादा मोटा भी नहीं करेंगे ज्यादा पतला भी नहीं करेंगे ज्यादा होने के बाद इसको पीस-पीस करके काटेंगे अभी मैं एक घंटा बाद ये शॉंदेश ऐसा पीस-पीस काट लिया है देखिए मेरा है कंप्लीट शॉंदेश नारियल का शॉंदेश नार्केलेश शॉंदेश अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए